नमस्कार, आप देख रहे हैं DailyBuzz India. इस वक्त की बड़ी जानकारी से आपको रूबरू करवा दें, अफगानिस्तान में लोगों को रेस्क्यू करने पहुंचे यूक्रेन के एक विमान को हाईजैक कर लिया गया है। बता दें कि यूक्रेन सरकार के मंत्री ने आज दावा किया है कि इस विमान को ईरान ले जाया गया है। मंत्री के मुताबिक रविवार को यह विमान हाईजैक किया गया था, जिसे कुछ अज्ञात लोगों ने अपने कब्जे में ले लिया। बड़ी जानकारी इस वक्त की यही सामने आ रही है कि यूक्रेन सरकार में डिप्टी विदेश मंत्री ने जानकारी देते हुए बताया कि रविवार को हमारे प्लेन को अज्ञात लोगों द्वारा हाईजैक कर लिया गया है। मंगलवार को इस विमान को, यानी कि आज इस विमान को ईरान ले जाया गया है, जिसमें अज्ञात लोग हैं। इतना ही नहीं, हमारे 3 दूसरे निकासी प्लान भी सफल नहीं हो पाए क्योंकि हमारे लोग एयरपोर्ट तक नहीं पहुंच पाए थे। एक बड़ा इल्जाम तालिबान के ऊपर आता हुआ। यूक्रेन के दावे से तर ईरान के मंत्री अब्बास असलानी का दावा है कि ये विमान नॉर्थ ईस्ट ईरान के मशहाद एयरपोर्ट पर आया था, लेकिन ये रिफ्यूलिंग के बाद यूक्रेन के लिए रवाना हो गया था और कीव एयरपोर्ट पर लैंडिंग भी कर गया था। एजेंसी के मुताबिक जिन लोगों ने इस प्लेन को हाईजैक किया वो सभी हथियारों से लैस थे। अभी जो जानकारी नहीं सामने आई है वो ये है कि किसने इस विमान को हाईजैक किया है। यूक्रेन के द्वारा लगातार अपने लोगों का अफगानिस्तान से रेस्क्यू किया जाना जारी है। और आपको याद होगा कि जब कंधार में तालिबान का शासन था तो भारत का प्लेन भी हाईजैक किया गया था और अब एक बार फिर से तालिबान की वापसी के साथ इतिहास को दोहराया जा रहा है। देखना होगा कि कब तक ये जो हाईजैक विमान है इसकी जानकारी हाथ लग पाती है। तब तक के लिए बने रहिए DailyBuzz India के साथ।